शादी कैसे होगी, कब होगी, दर्शक इंतजार कर रहे हैं।
शादी होगी और बहुत धूमधाम से होगी। बारात इनके दरवाजे तक जाएगा और सभी मीडिया वाले वहाँ उपस्थित रहेंगे। मैं भी उपस्थित रहूँगा। मेरे पास
नहीं, बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि ये आपके पति हैं <laughs> ऐसे कहते हैं कि आपका मतलब बॉयफ्रेंड है, आपका पति है।
हैं, हैं,
मुझे इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, वो मुझे जो भी समझें। लोग तो बहुत बहुत लोग तो गलत भी सोचते हैं, उसके लिए वो कुछ भी सोचें। मेरा कर्तव्य था, मैंने इनके माँ को वादा किया था।
से हम लोग जब दर्शन करने गए तो बाबा सोचे कि मतलब ये पति पत्नी है, तो उन्होंने मूर्ति पर से दो माला उठाए और उनके गले में हमारे गले में फेंक दिए दोनों लोग के।
हैं, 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 हैं,
हाँ, तो चंदा भाभी और करमचंद भैया और सारे जितने रागनी विश्वकर्मा सब लोग थे, हंसने लगे, ताली मारने लगे।
हम्म, हम्म, होंगे तो तमाम लोग जो है सवाल भी खड़ा करते होंगे।
शादी हो गया।
बहुत सारे लोग सवाल करते थे, बावनिया को लेके कहाँ घूमता है, ताने मारते थे, बावनी लड़की है, तुम्हें शर्म नहीं लगता है।
हम्म,
तो कभी-कभी मेरे अंदर फीलिंग आती थी, ये सच है, मैं अपनी भी सच्चाई बता रहा हूँ।
मित्रों नमस्कार, अभी हमारे साथ guddi Rani और झकझोरन जी हैं, जो कि सोशल मीडिया के इस समय एक चर्चित चेहरा हैं, फिल्मों में भी काम किए हैं। guddi Rani के बारे में आप लोगों को थोड़ा सा बता दें कि एक गरीब परिवार की लड़की, पांच भाई बहनों में सबसे छोटी, और सबसे छोटी भगवान इनको बनाते हैं तो सबसे छोटा आकार भी दे देते हैं। पिछले एपिसोड में आप लोगों ने देखा कि guddi Rani किस तरीके से अपने संघर्षों को बता करके, अपने उन संघर्षों के दिनों को याद करके रो दी थी। और जब हम लोगों ने इनसे पूछा कि इन संघर्षों में सबसे ज़्यादा सहयोग किससे प्राप्त हुआ, तो बताइए झकझोरन जी से। तो कहीं ना कहीं हम लोगों का ये कर्तव्य बनता है कि झकझोरन जी को भी कैमरे के सामने ले आकर के और दोनों लोगों को बाकायदे सामने बिठा करके जानते हैं कि आगे की प्रक्रिया क्या होगी, किस प्रकार से चलेगा और कि-, किस प्रकार से चल रहा है। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
सबसे पहले आपको धन्यवाद।
अच्छा, इन्हीं के बारे में आप बता रहे थे कि आपका सहयोग किए थे।
जी, यही हैं सागर जी उर्फ झकझोरा लाल, और इन्होंने ही मेरा आज इतना सपोर्ट किया और आगे बढ़ाया, यहाँ तक ले आया।
हम्म, हम्म, बड़ी तारीफ सुने आपकी, तो बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी।
जी धन्यवाद।
जी
और आपने मुझे उस लायक समझा और अपने न्यूज़ के माध्यम से दर्शकों के बीच में पेश कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
और जितने दर्शक आपके चैनल के हमें देख रहे हैं उनको सादर प्रणाम।
अच्छा, guddi Rani जी बड़ी तारीफ आपकी कर रही थी कि मतलब आज इन ये जब संघर्षों के दिन में आगे बढ़ रही थी, जब इन्हें किसी का सपोर्ट नहीं मिल रहा था, तो उस समय आप एक पिता और एक भाई का रोल अदा करने के लिए इनके जीवन में एंट्री करते हैं और आज तक अनवरत आप प्रयास करते आ रहे हैं।
जी, वैसे मैंने कुछ नहीं किया है, सब कुछ भगवान ने किया है।
जी जी।
और हम कौन होते हैं किसी को बहुत वो करने वाले, बस हम एक जरिया बन गए हैं, एक लाइन हमने खींच दिया है, उस पर इन्होंने चला है, इनके टैलेंट ने इनको आगे बढ़ाया है।
हम्म।
जी।
अच्छा, गुड्डी कभी चर्चा की थी आपसे कि मतलब मेरे जो बीते दिन थे जीवन के, जो मेरे कठिनाइयों के दिन थे, किस प्रकार थे?
हाँ, इन्होंने चर्चा किया था जब पहली फिल्म में हमारी इनकी मुलाकात हुई थी, दिल धक धक करें। हम दोनों का मतलब रोल था दिल धक धक करें में। वहीं इन्होंने चर्चा किया था, बहुत सारी व्यथाएँ बताई थी, अपने घर की परेशानियाँ बताई थी। और तो हम ठीक है, हम कहे ठीक है, आप एक जैसी लड़की हो, हम आपका मदद करेंगे, सपोर्ट करेंगे, लेकिन उसके लिए एक शर्त है, अपने परिवार वालों से मुझे मिलाओ, बात कराओ, उसके बाद मैं कोई डिसीजन लूँगा। तो इन्होंने अपने परिवार वालों से मिलाया। कुछ दिन के लिए थोड़ा सा वो हुआ, लेकिन इनकी मम्मी ने कहा कि ठीक है बाबू, आप ले जाइए, काम कराइए। तो मैंने कहा दो साल तक आप कुछ मत बोलिएगा अपनी लड़की को, कहाँ जाती है, क्या करती है, कहाँ से आती है। दो साल के बाद आपकी लड़की का रुतबा पूरे दुनिया में फैल जाएगा। और हुआ वही, दो साल तक उन्होंने कुछ नहीं बोला। दो साल के बीच में मैंने बहुत पैसा कमवाया इनको, <laughs> लेकिन थोड़ा थोड़ा कमवाया था, लेकिन दो साल जैसे बीता हाईलाइट हो गई। जी।
अच्छा, बता सकते हैं कि वो कौन सी ऐसी व्यथा थी और कौन सी ऐसी परेशानी आपको बताई कि आप पिघल सक पिघल गए?
इन्होंने मुझे अपनी ये परेशानी बताई कि हम बहुत गरीब घर से हैं, हमारे एक भाई हैं और हमारे चरचर बहनें हैं, सब लोग संपन्न नहीं हैं, बहुत गरीब हैं। वीडियो कॉल में इन्होंने अपना, मैंने यहाँ तो बताया था, वीडियो कॉल में दिखाया भी, और इन्होंने एक स्टोरी हमसे बताया था कि मतलब जब इनके पड़ोस वड़ोस में कोई मेहमान वहमान आए थे और इनके घर में खाने के लिए नहीं, बहुत पुराने समय में जब नहीं था, परेशान थे, इनके पापा दमा के मरीज़ थे तो इस दुनिया से अलविदा कह चुके थे। तो इनके अगल बगल में कोई खाता था तो ये छोटी थी तो जाके उठा के मांस का चूसती थी और इनको तसल्ली होता था कि आज हमने मांस खाया है। वो बात मुझे बहुत लगी, उस दिन मैंने बहुत रोया था इनकी व्यथा सुनकर। तब से मैंने इनका दिल जान से पूरा एकदम जी जान लगा दिया। मैंने उतना अपने पर ध्यान नहीं दिया जिनका इतना इनको आगे बढ़ाने के लिए मैंने जितना इन पे ध्यान दिया। जी।
अच्छा गुड्डी जी, कब वो मतलब जिस तरीके से बता रहे हैं कि इस प्रकार की परिस्थितियाँ आपके जीवन में आई थी, तो कब वो आई थी, कितने साल की थी आप?
लगभग मैं पाँच छः साल की होंगी, छोटी सी थी, जानकारी उतना नहीं था, फिर भी थोड़ा बहुत होश था, जान रही थी हमारे घर पे ऐसे ऐसे हो रहा है, बहुत दिक्कतें हैं खाने पीने का, हर एक चीज़ का समस्या है।
हम्म। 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 हम्म।
और पापा का भी हमेशा तबीयत ख़राब ही रहता था, तो खाने पीने का ज़्यादा हम लोग भर पेट इच्छा होता है खा लो कुछ तो नहीं मिलता था।
हम्म। हम्म।
नहीं।
अच्छा, अगर देखा जाए तो सामान्य व्यक्ति से इनकी हाइट बहुत कम है। ऐसे में जब शुरुआती दौर में आप लोग प्रयास करना चालू किए होंगे तो तमाम लोग जो है सवाल भी खड़ा करते होंगे।
बहुत सारे लोग सवाल करते थे, बावनिया को लेके कहाँ घूमता है, ताने मारते थे, बावनी लड़की है, तुम्हें शर्म नहीं लगता है।
हम्म।
तो कभी-कभी मेरे अंदर फीलिंग आती थी, ये सच है, मैं अपनी भी सच्चाई बता रहा हूँ तो ये अगर यहाँ रहती थी तो मैं इससे पचास कदम आगे रहता था।
हाँ, विचलित हो जाते थे आप।
इस बिजली लोग देखते थे, हंसते थे, मजाक उड़ाते थे।
हम्म।
और ये देखिए वो कितनी छोटी है, कितना बड़ा बैग वैग मैं ही ढोता हूँ, अभी भी इनका ढोता हूँ, तब भी मैं ढोता था जब शुरुआत में, क्योंकि क्या ढो पाएंगी हमारा बैग, हम इनका खुद ढोते थे।
हम्म। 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 हम्म।
धीरे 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 मुझे लगा नहीं मैं गलत कर रहा हूँ।
हम्म।
अगर मुझे सपोर्ट करना है तो खुल के करना है, दिलो जान से करना है, और नहीं करना है तो किसी का नहीं करना है।
हम्म। हम्म।
इसलिए मैंने मन खोल के अपने साथ उंगली पकड़ा के, अपना उंगली जैसे एक मतलब कोई होता है बाप अपनी बेटी का उंगली पकड़ा के चलाता है, मैं इनका उंगली पकड़ा के तब से आज तक मैं चलाते आया हूँ।
हम्म।
मैं कहीं इनका स्टेशन पे हो, बस स्टॉप पे हो, लाखों हज़ारों की भीड़ हो, मैं हाथ इनका पकड़ती चलते हुए दिखाई दूंगा हमेशा, देखिएगा किसी भी वीडियो में।
कहीं आपको लोग असिस्टेंट तो नहीं समझ लेते हैं कि guddi Rani फिल्म स्टार और आप असिस्टेंट?
मुझे इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, वो मुझे जो भी समझें, लोग तो बहुत बहुत लोग तो गलत भी सोचते हैं, उसके लिए वो कुछ भी सोचें।
हाँ।
मेरा कर्तव्य था, मैंने इनके माँ को वादा किया था, मेरा कर्तव्य था, मेरे मन में मैंने ठाना था कि इन्हें आगे बढ़ाना है, और भगवान ने वो दिन मेरे सामने लाया और मैं इनको आगे बढ़ाने में सफल हुआ। सबसे बड़ा गर्व मुझे अपने आप पे होता है कि कम से कम भगवान के सामने जो मैंने व्यथा रोया था, आज वो सपना मेरा पूरा हो गया।
पूरा हो गया। अच्छा गुड्डी जी, आप बताइए कि मतलब ऐसे जब किसी कार्यक्रमों में आप जाती हैं, लोगों की भीड़ लगी रहती है, तो कोई किनारे से चुपके से आपके आके आपसे कहा है कि आपका असिस्टेंट ऐसे कहा वैसे कहा, क्या कोई कुछ इस तरीके से कहा है?
नहीं, बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि ये आपके पति हैं, <laughs> ऐसे कहते हैं कि आपका मतलब बॉयफ्रेंड है, आपका पति है।
हाँ। हाँ। हाँ।
आ, कभी नहीं अगर कोई जानता तो कहता है आपके भाई हैं, आपके पिताजी हैं।
हाँ। हाँ।
तो हमने बताया नहीं एक अच्छे दोस्त हैं, सपोर्टर हैं।
हाँ।
हाँ, इन्होंने ही मुझे आगे बढ़ाया है।
अच्छा चलिए, किसको किसको आप बाय माउथ बताते चलेंगी कि मतलब ये हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, सपोर्टर हैं, पिता की तरह हर दायित्व तो निभाए हैं, आज बता दीजिए कि आपके क्या हैं।
वही बस एक अच्छे दोस्त हैं, सपोर्टर हैं।
हम्म हम्म।
जी, इन्होंने मुझे आगे बढ़ाया है।
आप बता दीजिए, आप बता दीजिए।
जी मैं अब ये जान लीजिए, मैंने एक सच्चे मन से निस्वार्थ रूप से मैंने इनका सपोर्ट किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये लगभग जितने हमारे पुराने लोग हमको जानते हैं, जब गुड्डी जीरो थी उस समय जो भी मुझे जानते थे, आज वो भी जानते हैं कि आज ये सागर मतलब इनका सपोर्ट किए हैं। लोग कहते भी हैं अरे सागर रहले तो तू आज बहुत भाव खाता टू बढ़ गईलू, <laughs> माने अपना अपना व्यथा सब बताते हैं।
हम्म, ऐसा कहते हैं लोग।
ले कहते हैं लोग कि अरे सागर के वजह से आज आगे बढ़ गई, नन्हे के चीन्हत रहा, इनसे भी लोग कहते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा कहते थे लोग?
जी, कहते हैं लोग।
हम्म।
आ,
तो गुड्डी क्या जवाब देती हैं?
हम कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं, हम कहाँ बदले हैं, रहते हैं साथ में, काम करते हैं, जाते हैं, जो कहते हैं वो करते हैं।
अच्छा सागर जी बताइए, शादी के लायक हो गई हैं, तेईस वर्ष इनकी उम्र हो गई है, शादी कैसे होगी, कब होगी, दर्शक इंतजार कर रहे हैं।
शादी होगी और बहुत धूमधाम से होगी, बारात इनके दरवाजे तक जाएगा और सभी मीडिया वाले वहाँ उपस्थित रहेंगे।
हाँ।
मैं भी उपस्थित रहूँगा, मेरे पास जो रहेगा दान दहेज लेके मैं भी खड़ा रहूँगा, कम से कम मैं भी तो उसमें सहयोग रहूँगा, किसी के कन्या में दान में मैं कुछ तो सहयोग करूँगा।
हाँ। हाँ। अच्छा, पगड़ी किस तरफ की पहनेंगे, वर पक्ष की कि वधू पक्ष की?
मैं तो वधू पक्ष की ही पहनूंगा।
हाँ।
यस, क्योंकि मैंने सपोर्ट किया है। मैंने अगर अगर मेरे अंदर कुछ भी फीलिंग है इनके लिए तो मुझे वधू पक्ष में ही रहना होगा।
हाँ। हाँ।
जी।
अभी हाल ही में इन लोगों की एक video viral हुई थी, आप बताइएगा, बिजली रानी और आ, बिजली भाई और आपके शादी को लेकर के एक चर्चाएं छिड़ी थी, क्या थी उसकी सच्चाई?
नहीं, वो शादी फेंक था, <laughs> शादी नहीं था।
हम्म।
हम लोग मंदिर में गए थे तो वही बाबा ने मंदिर में अथी माला डाल दिए तो सब लोग ताली मारने लगे कि हम्म जैसे हम लोग जब दर्शन करने गए तो बाबा सोचे कि मतलब ये पति पत्नी है, तो उन्होंने मूर्ति पर से दो माला उठाए और उनके गले में हमारे गले में फेंक दिए दोनों लोग के।
हम्म। अच्छा, बाबा माला डाल दिए, कैसे? हाँ। हाँ। हाँ, हाँ।
हाँ, तो चंदा भाभी और करमचंद भैया और सारे जितने रागनी विश्वकर्मा सब लोग थे, हंसने लगे, ताली मारने लगे।
हम्म। हम्म।
शादी हो गया बिजली जी का, गुड्डी जी शादी कर लिए लोग। उसके
अच्छा, किसके मंदिर में हुआ था?
से राम जी के मंदिर में, अयोध्या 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 हनुमानगढ़ी में।
अयोध्या हनुमानगढ़ी में। हाँ।
और उसके बाद से ए, भाभी का की कि बिजली के हाथ से फिर माला मतलब हम निकाल के रख दिए। हम बोले नहीं बाबा हम शादी नहीं करेंगे।
हाँ।
तो भाभी का बिजली बोले बिजली डाल दे डाल दे डाल दे, वो भी ज़बरदस्ती वाला डाले, हमसे डलवाया गया।
हम्म।
कहे नहीं ऐसा नहीं कुछ है, हंस रहे थे लोग।
हाँ। हाँ।
तो
प्रभु की मर्जी मानेंगे या फिर आप लोगों का कुछ अंदर से चल रहा था?
नहीं, प्रभु की मर्जी था, <laughs> हमारे अंदर से कुछ नहीं चल रहा था।
हाँ। हाँ।
और भाभी वीडियो डाली तो बाप रे बहुत चला, जैसे लग रहा था सच में।
अच्छा, guddi Rani से बिजली के बारे में जब भी चर्चाएं की जाती हैं तो आप शर्मा जाती हैं, क्यों?
<laughs> नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बस वो एक अच्छे दोस्त है बेचारा, बहुत अच्छे हैं।
बताइए। हाँ।
हाँ, साथ में हम लोग
हाँ, अच्छा दोस्त एक बार एक्सेप्ट भी किया था कि हम शादी करेंगे तो गुड्डी से।
हाँ बोले थे, लेकिन हमने कहा भी कि चलिए हम बताएंगे, भैया को आने दीजिए पहले बाहर से, उसके बाद से किया जाएगा, चाहे जहाँ हो लेकिन होगा शादी।
हाँ। हम्म। मतलब अगर अ, बिजली के परिवार वाले राजी हो जाएं, गुड्डी के परिवार वाली रा, वाले राजी हो जाएं तो क्या शादी बिजली से आपकी होगी? आप राजी रहेंगी?
अगर घर वाले हाँ रह जाएंगे सब लोग, अगर उन लोग का मन है तो भाई ठीक है कर लेंगे, क्या हो जाएगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, बिजली में सबसे अच्छा आपको क्या लगता था?
बिजली एक बहुत अच्छा सोच का इंसान है, सोचते हैं बहुत अच्छा और बातें भी बहुत अच्छा बतियाते हैं, गाना बहुत सुनाते हैं हमको।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ बहुत अच्छे हैं।
अच्छा, इस प्रकार के इम्प्रेशन अक्सर लड़कियों पे जम जाते हैं, फिर बिजली का इम्प्रेशन आपके ऊपर क्यों नहीं जमा?
<laughs>
या जमा आप बताना नहीं चाहती, खुलासा नहीं करना चाहती?
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत अच्छे हैं, ऐसा नहीं।
हाँ, कहीं ना कहीं बिजली के सोच से, गाने से, उनके चाल ढाल से आप प्रभावित हैं।
हम लोग साथ में काम किए हैं ना, वीडियो वीडियो बनाते थे लोग तो कहते थे कमेंट में कि बिजली जी आपके पति हैं, बिजली के साथ बहुत काफ़ी वीडियो आता था ना, तो लोग यही सोचते थे, लेकिन नहीं।
हाँ, हाँ। हाँ।